हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने वालों की कैसे आप अपने मोटरोला रेजर 40 अल्ट्रा एंडुट मॉइल फोन में आप जो है पैटन लॉक रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने मॉइल फोन से ठीक है और यह पैटन लॉक रिमूव होने के बाद आपके मुवाइल फोन की सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको डीडियल में जानकारी देने वाले हूँ तो चलिए हैं वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबहेंAgquest करना है तो आपको यह आपने pattern lock set कर रखा है उसे आपको यहाँ पे draw कर देना है और यहाँ पर आपका अगला page open होगा देखिए यहाँ पर पहले से लिखा हुआ pattern current screen lock क्योंकि मेरा pattern lock पहले से set है आप pattern lock को remove करने के लिए आपको इसी page में न सबसे ओपर यह known का option मिलता first option known का इसे select करना है यहाँ पर एक छोटा सब page आएगा इस page में आपको नीचे yes remove का option tap कर देना है ठीक है तो आपका जो है ना नीचे की side यह screen lock के नीचे आपको यह known लिखा हुआ जाएगा ठीक है इस तरीके से आपका pattern lock remove हो जाएगा आपके phone से अब यह pattern lock remove होने के बाद आपके mobile phone की setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको बता देता हूँ देगी दोस्तों जब भी आप phone की screen को off करेंगे इसके बाद phone की screen को on करेंगे तो आपने अपने mobile phone में जो last page आखरी page जो छोड़ा होगा वो आपका सामने दिखाई देगा ठीक है आपको इस बीच में कोई भी pattern lock लगा हुआ दिखाई नहीं देगा यह आपको इस तरीके से काम करेंगे आपकी phone की setting पैटन लोक रिमूव होने के बाद ठीक है अब मैं आपको इस setting क यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप search बार में setting का name आप type करेंगे तो यहाँ पर आपको spelling mistake नहीं करनी है अगर आप यहाँ पर search बार में spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे की side option दिखाई नहीं देगा इस बात का भी आपको ध्यान रखना है ठीक है तो